I support this bill. Thank you.
Shrimati Sangeeta Azad ji.
धन्यवाद सभापति महोदया जी। आपने मुझे संवैधानिक अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति आदेश संशोधन विधेयक 2022 पर बोलने का मौका दिया, इसके लिए मैं आपकी आभारी हूँ। और बहुजन समाज पार्टी कुछ संशोधन के साथ इस बिल का समर्थन भी करती है। बहुजन समाज पार्टी ने हमेशा देश में अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य अल्पसंख्यकों के सर्वोत्तम हितों को रखा है। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री के रूप में अपने शासनकाल के दौरान माननीय बहन जी ने Uttar Pradesh के आदिवासी क्षेत्रों जैसे मिर्जापुर, सोनभद्र और चंदौली में माओवादियों के खिलाफ अभियान चलाया। समाज के मुख्य धारा में उनके पुनर्वास के लिए कई कल्याणकारी योजनाएँ बनाई और नीतियों के माध्यम से ऐसे क्षेत्रों के लिए विकास किया जिनकी गति और कई गतिविधियाँ और परियोजनाएँ भी शुरू की।
बोला नियम कानून भी नहीं जानता है का बोल रही इसके सामने से क्रॉस कर रही है बोल।
संसद के बजट सत्र 2022-23 में त्रिपुरा और झारखंड राज्यों ने राज्य सरकारों की सिफारिशों के साथ साथ संबंधित आयोगों द्वारा व्यापक विश्लेषण पर अपनी संबंधित एससी एसटी सूची में संशोधन देखा है। ऐसा ही फैसला Uttar Pradesh के लिए भी लिया जाना था, जो गौड़, धुरिया, नायक, ओझा, पथारी, राजगौड़ समुदाय को एससी सूची से निकालकर एसटी सूची में शामिल करता है। हालाँकि भारत के चुनाव आयोग ने तत्कालीन राज्य चुनाव के कारण इस संशोधन की शुरुआत को स्थगित करने की सिफारिश की थी। हालाँकि अब जब चुनाव समाप्त हो गए हैं तो सरकार को Uttar Pradesh के गौड़ को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने के लिए संशोधन में तेजी लानी चाहिए। Uttar Pradesh के गौड़ समाज Uttar Pradesh के बासठ बासठ जिलों में अनुसूचित जाति और शेष तेरह जिलों में अनुसूचित जनजाति में वर्गीकृत किया गया है। अब इन जिलों की संख्या को बढ़ाकर सत्रह कर दी गई है। मेरा सरकार से अनुरोध है कि Uttar Pradesh में इस समाज को एसटी पूरी तरह से किया जाए। उदाहरण के लिए बलिया के निवासी राजेश गौड़ अपनी पहचान एसटी के रूप में मानते हैं, लेकिन अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए अगर अन्य जिलों की यात्रा करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उन्हें एससी के रूप में वर्गीकृत वर्गीकृत किया गया है। इससे आपस में उनकी पहचान को लेकर अनिश्चितता पैदा होती है और साथ ही शिक्षा और रोजगार में वो आरक्षण का फायदा नहीं मिलता जिससे इस समाज को मिलना चाहिए, इससे वे वंचित रह गए हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि गौड़ की मूल पहचान या पहचान या समझ की कमी प्रतीत होती है, जो सामूहिक रूप से अपने अधिकारों की मांग नहीं कर पाए हैं या विशिष्ट सामाजिक या राजनीतिक मुद्दों को नहीं उठा पाए हैं।
इसके अलावा वे समान रूप से लाभ या योजना योजनाओं का भी लाभ नहीं उठा पाए हैं, विशेषकर उन जिलों में जहां गौड़ का वर्गीकरण करण भिन्न हो सकता है। गौड़ समाज पहले ही हाशिए पर है और इससे उनका और अधिक अशक्तीकरण हो गया है। राज्य की संबंधित सूचियों में संशोधन के साथ उम्मीद थी कि यह अंततः ठीक हो जाएगा, लेकिन इसमें अब देरी हो गई है। सूची का संशोधन वैसे ही एक लंबी प्रक्रिया है, जिसमें राज्य के साथ साथ केंद्रीय मंत्रालयों से कई स्तरों की सिफारिशों की आवश्यकता होती है। इसके लिए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग द्वारा और अधिक जांच की आवश्यकता होती है। कई अलग अलग निकायों के बीच सहमति और अभिसरण में वर्षों लग सकते हैं और आवश्यकता से अधिक समय लेने को Uttar Pradesh के गौड़ समाज के अधिकारों को वंचित रह जा रह, रह, वंचित रह जाना पड़ा है। वर्तमान में Uttar Pradesh में एससी सूची में बहत्तर जातियां हैं और एसटी सूची में छह जनजातियां शामिल हैं। यदि गौड़, धुरिया, नायक, ओझा, पथारी, राजगौड़ समुदाय को एससी सूची से एसटी सूची में स्थानांतरण किया जाता है तो उन्हें विभिन्न सरकारी योजना और अनुसूचित जनजाति के आरक्षण का लाभ उठाने में मदद हो सकेगी और उन्हें सशक्त बनाया जा सकेगा। केंद्रीय बजट 2022-23 में जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने आठ हजार चार सौ इक्यावन दशमलव नौ दो करोड़ का बजट परिव्यय निर्धारित किया है, जो पिछले साल सात हजार पाँच सौ चौबीस दशमलव आठ सात करोड़ के रुपए से आवंटन से बारह दशमलव बत्तीस प्रतिशत अधिक है। इसके अलावा कई योजनाएं जैसे एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय, पीएम जनजाति विकास योजना, वीसीएफएसटी आदि सम, आदि योजनाएं से इन समुदाय के लोगों को फायदा मिल सकता है। समुदाय को एसटी सूची में स्थानांतरित करके सरकार समावेशी विकास की दिशा में एक और कदम उठा सकती है और यह सुनिश्चित कर सकती है कि इन समुदाय के लोगों को इस बढ़े हुए परिव्यय का लाभ लाभ मिल सके। इसके मैम बस एक मिनट। इसके अलावा मैं आपका ध्यान Uttar Pradesh की उन सत्रह ओबीसी जातियों की तरफ, जैसे कहार, कश्यप, केवट, मल्ला, निषाद आदि कई जातियां हैं, जो आरक्षण से आच्छादित करने के लिए अनुसूचित जाति में शामिल करने का प्रस्ताव Uttar Pradesh सरकार में मुख्यमंत्री के रूप में कार्य करते हुए माननीय बहन जी ने एक नहीं बल्कि कई बार भेजा है, लेकिन केंद्र सरकार ने राजनीतिक कारणों के चलते कभी भी उन प्रस्तावों को अमल नहीं किया। मेरा सरकार से अनुरोध है कि इन सत्रह जातियों को भी ओबीसी से निकालकर ओबीसी का कोटा अनुपात घटाकर एससी कोटे का अनुपात बढ़ाकर उसमें शामिल किया जाए। इसके साथ साथ हाल में ही अभी सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है कि राजभर समाज को भी ओबीसी कोटे से निकालकर एसटी के कोटे में सम्मिलित किया जाए, जिसको राज्य सरकार को दो महीने के अंदर उसमें सोचना है। लेकिन मेरा माननीय मंत्री जी से और केंद्र सरकार से अनुरोध है कि राज्य सरकार को वो निर्देशित करें कि राजभर समाज को ओबीसी से निकालकर एसटी कोटे में दिया जाए, डाला जाए ताकि वो गरीब समाज अपना उत्थान कर सके। महोदय, आज दलित समाज, शोषित समाज सिर्फ एक वोट बैंक की तरह रह गया है। आज आप अगर किसी जाति को यहाँ से वहां उठाकर कर देते हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब तक आप एस सी एस टी के बाबा साहब डॉक्टर भीमराव द्वारा दिए गए आरक्षण को पूर्णतः लागू नहीं करेंगे। अगर शिक्षा और रोजगार में उन्हें अपने आरक्षण का फायदा पूरा मिलेगा तो सरकार को न तो उनको मुफ्त राशन न अन्य सुविधाएं देने की आवश्यकता पड़ेगी। वह खुद इसके लिए सक्षम हो जाएंगे और समाज की मुख्य धारा में खुद जुड़ पाएंगे। जिसके लिए मेरी सरकार से, माननीय मंत्री जी से, माननीय प्रधानमंत्री जी से अनुरोध है कि निजीकरण को रोका जाए या तो निजीकरण में भी आरक्षण को लागू किया जाए, जिससे मेरा दबा कुचला शोषित समाज समाज की मुख्य धारा में अपने आप को समन्वित कर सके। आपने मुझे बोलने का मौका दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
श्री बीबी पाटिल जी।
बहुत।